नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि सभी पेंशनर के लिए आ गई है सबसे बड़ी खबर, पेंशन को लेकर किया यह बड़ा फैसला। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकार ने पेंशनर की पेंशन को लेकर ऐसा कौन सा बड़ा फैसला कर दिया है जिससे उनकी पेंशन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जो भी न्यूज़ आते हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के पेंशन भोगियों के लिए बेहद खुशी की खबर है। यह जानकारी उनके खाते में आने वाले कर्मचारी पेंशन योजना की पेंशन को लेकर है। ईपीएफओ ने एक सर्कुलर जारी कर दिया है कि पेंशनरों को महीने के आखिरी वर्किंग डे पर पेंशन मिलनी है। दोस्तों, अब कर्मचारी पेंशन योजना के तहत सैलरी की ही तरह पेंशन भी मिलेगी। हर महीने के अंतिम तारीख को पेंशनर के खाते में पेंशन जमा कर दी जाएगी। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी तक कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की नीति के अनुसार पेंशन की राशि महीने के पहले कार्य दिवस पर खाते में जमा होती थी, लेकिन अब इसे बदल दिया गया है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की ओर से जारी सर्कुलर में कहा गया कि पेंशन विभाग की मदद से आरबीआई के प्रदेश के मुताबिक यह निर्धारित किया गया है कि प्रत्येक फील्ड अधिकारी मासिक बीआरएस पेंशन विभाग को भेज सकते हैं। कर्मचारी पेंशन योजना में यह ध्यान रखा जाए कि पेंशनरों के खाते में समय से पैसा जमा हो। पेंशनरों की पेंशन महीने के आखिरी वर्किंग डे पर या उससे पहले जमा कर दी जाए। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अपने एक सर्कुलर में कहा है कि इन आदेशों का कड़ाई से पालन किया जाए। इसके साथ ही सभी कार्यालय को अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले बैंकों को भी इस नियमों का पालन करने के आदेश भेज दिए गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि फॉर्मल सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों को अट्ठावन साल की उम्र के बाद पेंशन मिलती है। इसके लिए कर्मचारियों के लिए कम से कम 10 साल तक काम करना जरूरी है। कर्मचारी भविष्य निधि में भविष्य निधि और कर्मचारी पेंशन योजना जमा की जाती है। ईपीएफ में योगदान करने वाले कर्मचारी भी ईपीएस के पात्र हैं। कर्मचारी पेंशन योजना के लाखों पेंशनरों के लिए शानदार जानकारी है। दोस्तों, अब आपको पेंशन का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। सभी पेंशन भोगियों की पेंशन को लेकर बड़ा फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि पेंशनरों की ओर से लगातार शिकायतें हो, हो रही थी। उन्हें पेंशन के लिए लंबी अवधि का इंतजार करना पड़ रहा था। इसके लिए कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने सर्कुलर जारी कर यह जानकारी दी है।
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कहा कि अब आपको अपनी पेंशन के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। माह की अंतिम तारीख को पेंशन राशि सभी के खाते में ट्रांसफर कर दी जाएगी। कहा गया कि कर्मचारी पेंशन योजना की पेंशन राशि माह के अंतिम चालू दिवस पर ट्रांसफर हो जाएगी। कई बार छुट्टी या अन्य किसी कारण से पेंशन भोगियों को काफ़ी लंबे वक्त का इंतजार करना पड़ता है। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अपने सर्कुलर में कहा है कि उपरोक्त आदेशों की कड़ाई से अनुपालन को देखते हुए सभी कार्यस्थलों को सूचित किया जाता है कि उन्हें अपने संबंधित अधिकार क्षेत्र के तहत कर्मचारी पेंशन योजना शुरू करने की आवश्यकता है। इसके साथ ही यह भी आदेश जारी किए गए हैं कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन को यह राशि पेंशन भोगियों के खाते में पैसा ट्रांसफर होने के दो दिन पहले बैंकों में पहुंचानी होगी ताकि सारा काम सही तरीके से हो सके। आपको बता दें कि ईपीएफ खाताधारकों को इस पेंशन के लिए पात्र माना जाता है। आपको बता दें कि ईपीएस उन सभी कर्मचारियों के लिए आवश्यक है जिनकी आय और डीए सामूहिक रूप से पंद्रह हजार से बहुत कम या उसके बराबर है। कर्मचारी पेंशन योजना का लाभ ईपीएफओ के माध्यम से लिया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।